ना देही ना इनो ना बेकिंग पाउडर सिर्फ बहुत कम इंग्रीडियन में घर की रखी चीजों से एकदम इंस्टेंट खमंडोकला बनाकर तयार करेंगे जो सिर्फ 15-17 मिनिट में बनकर तयार हो जाएगा तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं इसके लिए सबसे पेले यह यहां पर और तीन गिलास लेंगे इस तरह से गिलास को पिले यहां पर उइल से गिरिस करके इनको भी रख देंगे तो इस सारा काम आप पेले ही कर ले अब मिक्सिजार ले लेंगे यहां पर तो मिक्सिजार में हम यह जो हमने एक कप बेशन लिया आप कोई भी कप या कटो जाल रहे हैं तो आधीचमच डाले स्वाधनुसा नमक केट करेंगे वह थोड़ा सा है यहां पर हम येलो फूट कलर रेट करें हल्दी इसमें इसतेमाल नहीं कर रहे हैं इसमें जो येलो फूट कलर डालेंगे से कलर बहुत अच्छा आएगा तो अब यहाँ पर हमें 1-3 cup यहाँ पर पानी लेना है तो एक cup से थोड़ा कम हमें पानी लेना सारी चीजी को यहाँ अच्छे से blend कर लेंगे तो ये सारी चीजी अच्छे से blend हो चुकी है अब इस better को यहाँ पर हम mixing bowl में add कर लेंगे तो इस तरह से बहुती कम टाइम में बहुती मज़ेदारी खमन डोगला बनकर तयार होता है तो इस तरीके से आप एक बार जरूर से बनाए बेटर हमें इसी तरह के का चाहिए अगर आप एक कटोरी बेसन ले रहे हैं तो एक कटोरी से थोड़ा कम पानी यहां पर एट करें इससे आपका परफेक्ट ढोगला बनकर तयार होगा अब जिस चमच से हमने आपा सिट्रिक एज़िट लिया था उसी चमच से दो चमच यहां पर हमने खाने वाला सोडा एट किया है आप देखना कि बेटर हमारा एक दान फ्लपी बनेगा तो क्योंकि सिट्रिक एज़िट खटा होता है और इस सोडा डालने से इसमें रियक्शन होता है तो आप देख सकते के बाउल हमारा पूरा भर चुका है इस घोल से बेशन के घोल से तो पेस दस से पंद्रा सेकंड इसको अच्छी से मिक्स कर लें अब यहां पर जो गिलास हमने ओल से ग्रीस करके रख रखे थे उनमें यह बेटर रेट करेंगे यह नहीं यहां पर आदा-ादा ही हमें भरनाए तो एक कप बेशन में हमारा मजेदा ढूकला वनका तयार होता है एक बार आप इस तरीके से इस्टेंट ढूकला जरूर से है तो यहां पर आदा-ादा गिलास हमें भरनाएँ अब गिलास को थोड़ा सा टेप कर देंगे आपर अब चलते हैं बरतन में स्टीम करेंगे इसको तो यहां पर पानी भी अच्छे से बोईल हो चुका है इसी तरह से गिलास रख देंगे इसमें हमने कोई स्टेन नहीं रखा है लिट से कवर करके 15 मिनिट के लिए मीडियम टू हाइफ लें गरम गरम में इन्हें गिलास से बिल्कुल भी नहीं निकालेंगे तो इनको हलका सा ठंडा होने दया तो इनको थोड़ी सी देर हम साइड में रख देंगे और पंके में रख देंगे इनको 5-10 मिनिट के लिए तो यह हलके से ठंड हो चुके हैं तो इस तरह से आप टेप करे तैयार कर सकते हैं वो भी बहुत कम खर्चे में तो यहां पर यह ढोकला इसली निकल गिया है तो आप उइल को अच्छे से ग्रेस करें ग्लास में जिससे हमारा जो डोकला हो जट से इसमें से निकल जायागा अब इनको यहां पर हम कट कर लेंगे गोल-गोल पीस में तो देखने में बड़ा शांदाल लगता है तो इस तरह से हम सारे कोई कट कर लेंगे आप देख सकते काफी अच्छे से जाली बनी हमारे ना मने इसमें इनों का इस्तिमाल किया ना दही का इस्तिमाल किया तो यहां पर आप इसी तरह से घर की रखी चीजों से इस डोगले को ए बाद इसमें थोड़े से राय के दाने और यहां पर दोहरी मिर्ची एट कर देंगे और यह थोड़े से सोटी होने के बाद इसमें आदा कटोरी पानी एट कर देंगे एक चमची यहां पर शकर एट कर देंगे और यहां पर एक पिंच जितना नमक कर देंगे ज्यादा नमक हम बड़ा खट्टा मिठा बनकर तयार होगा आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को जरू से लाइक करें अपनी फेमिली और फेंड्स से में इस वीडियो को जरू से शेयर करें तो इसी तरह से हम सारे ढोकले पर पानी डाल देंगे जिससे जो हमारा ढोकल अब देख सकते हैं इसको तोड़ेंगे तो एकदम भिखरा भिखरा सा ढोकला हमारा बनाए है तो अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें तो मिलते एक नए रेसीपी में नए वीडियो के साथ जब तक के लिए थैंक्यू सो मा टिया नए वीडियो की की भीडियो के ले खेंदे golे दोर के साथ ग्योंगे सा एक अधरूब में इस को पस्के मpine याए rouग थैं़ पस्सकतते हैं जक्छए तो उङते meंः हैं और नए भीडियो के शेर दोर तो पस्सका में आखी तो पस्कानी उादय के पसलागद के लBYए